नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के ऊपर discussion करने जा रहे हैं जो मुझे लगता है कि आज की डेट में मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में और India के अंदर घर घर के अंदर एक कहानी बन गई है। लड़कियाँ शादी करती हैं और शादी के बाद एक जनरल एक देखा गया है कि बूढ़े माँ बाप को परेशान किया जाता है बहू और उसके बेटे के द्वारा। तो आज एक जजमेंट के ऊपर हम discussion करने जा रहे हैं। हमारे साथ विकास जी हैं, Vikas Nagwan जी, और बहुत बेहतरीन बोलते हैं लॉ के ऊपर। तो इस टॉपिक के ऊपर discussion करेंगे। तो विकास जी, आज मेरा जो पूरा का पूरा ये discussion है एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर है। जनरली हमने देखा है जब शादियाँ होती हैं, माँ बाप अपने बेटों की शादी कराते हैं, बड़े धूमधाम से शादी कराते हैं और अपने जीवन की पूरी पूंजी कई बार तो शादी में लगा देते हैं और उन्हें उम्मीद होती है कि शादी के बाद वो पोतों को खिलाएंगे, एक फैमिली का सुख भोगेंगे। लेकिन आज की डेट में एक ऐसा ट्रेंड आ गया है कि बहुएं आती हैं और घर के अंदर अपना पूरा का पूरा पोजीशन कर लेती हैं, जबकि वो property जो होती है वो उनके माँ बाप की होती है, जो जो अपने बेटे की शादी करा करके बहू को लेके आए हैं और आने के बाद ऐसी स्थिति पैदा कर देती हैं कि उन माँ बाप का, बूढ़े माँ बाप का उस property में रहना दूभर हो जाता है। और जब ऐसे माँ बाप परेशान होकर के कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हैं, Senior Citizen Act के अंदर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के यहाँ पिटीशन लगाते हैं और eviction के लिए बोलते हैं कि जी हमें अपने बहू और बेटे से हम परेशान हैं और इनको हमारी property में से निकाल दो। ठीक है, हमने शादी करा दी, जो भी हमारे साथ हुआ, इस property में से इनको निकाल दो। और जब ऐसी पिटीशन लगाई जाती है तो उसके काउंटर में उनकी जो बहू होती है वो Domestic Violence Act का एक पिटीशन फाइल करके मजिस्ट्रेट के यहाँ वहाँ पर प्रोटेक्शन ऑर्डर मांगती है। वहाँ पर उससे ये बोला जाता है कि इस property में से उनको ना निकाला जाए, ये उनका मैट्रिमोनियल हाउस है। तो क्या ऐसी स्थिति के अंदर क्या करना चाहिए लोगों को? और अगर किसी के घर में ऐसे बूढ़े माँ बाप को परेशान कराया जा रहा है बेटे के द्वारा या उसकी बहू के द्वारा, तो उनके पास क्या ऑप्शंस हैं? और अभी रिसेंट में जो ये जजमेंट आई है Pooja Mehta and others versus Delhi और NCT, जो रिसेंट में अभी जजमेंट पास हुई है, तो उसमें आपका क्या कहना है, उस जजमेंट से क्या फ़ायदा मिलने वाला है बूढ़े माँ बाप को, ये जरूर बताइए आप प्लीज़।
देखो, पहली बात तो thank you for calling me. हम जस्ट जैसे बैठ के बात कर रहे हैं, मैं चाह रहा हूँ कि this should be a more of a discussion instead of question answer. आप खुद बहुत अच्छे advocate हैं, family law पे बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छे रिलीफ लेके आते हैं और इनफैक्ट ये जजमेंट भी आप ही ने निकाल के दी थी कि भाई बात पे करते हैं इसके ऊपर।
जी जी जरूर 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 जी जरूर जरूर जरूर, मैं भी जो मेरा इनपुट होगा जरूर मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा।
हाँ, तो अभी क्या है कि देखो, सबसे पहले तो ये समझो कि इशू कहाँ है। पहला इशू तो ये है कि जो आज की तारीख में जो नौजवान पीढ़ी है, जो शादी होती है, आज सब खाने कमाने वाले हैं, सब पढ़े लिखे हैं, गूगल is at tips, और बहुत सारे हमारे जैसे यूट्यूब पे कोई बोलता है तो उसके ऊपर कहते हैं ना इन्फॉर्मेशन भी बहुत आती है, कुछ सच्ची कुछ झूठी।
तो लोगों को लगता है कि हम कानून में जाएँगे, हथेली पे सरसों होगी, रातों रात पता नहीं क्या कर देंगे। और इस सिचुएशन की वजह से पेशेंस है नहीं लोगों में।
जी।
तो घर पे क्या होता है ना, कई बार बहुएँ जो उत्पात मचाती हैं। उत्पात क्यों मचाती हैं? बोलते हैं कानून मेरे फेवर में, और ऑब्वियसली कानून बहू के फेवर में है।
हाँ, पूरा का पूरा कानून फीमेल्स के ओरिएंटेड बनाया गया है और ठीक है, कानून तो मेरे को लगता है फेवर में बनना भी चाहिए था कि क्योंकि कानून जब भी बनाए गए हैं तो वो सिचुएशन को देख करके बनाए गए हैं।
ऐसा
कहीं ना कहीं पहले बहुओं को सताया जा रहा था। हमारे देश में जब महिलाएँ शादी होकर आती थी उनके घर में मैंने ऐसी सिचुएशन भी देखी है, वो पीटा जाता था, उनको बिल्कुल ऐसी स्थिति में रखा जाता था गुलाम हो।
ये है कि जिस टाइम पे ये कानून लाए गए थे, अब Domestic Violence Act 2005 में आया है, इससे पहले हमारे 498 है, 304 भी थे जो पुराने आईपीसी में थे, जो कि अब बीएनएस में आगे चेंज हो गए हैं, लेकिन सेक्शन की लैंग्वेज सेम है।
जी।
जिस टाइम पे कानून लाए गए थे उस टाइम बहुएँ जल के मरती थी, कुएँ में गिर के मरती थी, सुसाइड होते थे, तो there was a need in the society. लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि अब सब पढ़े लिखे हैं, तो हम जा रहे हैं एक ऐसी सोसाइटी की तरफ which is going to be a capitalist economy. अब सब खाएँ कमाएँ, सब अपने घर की तरफ के लिए जो इनपुट दे सकते हैं वो देना चाहिए। बेटी कहती है कि मैं अपने फादर के जो property है उसमें भी राइट लूँगी। बहू एज ए बहू जब वो होती है तो अपने हस्बैंड की तरफ से जो property मिलती है उसमें भी उसका राइट होता है, जो एंसेस्ट्रल property है, in case the husband dies intestate. लेकिन जब घर के अंदर आते हो तो एक चाहे लव मैरिज हो चाहे अरेंज मैरिज हो, सबसे बड़ा इशू क्या आता है कि भाई उस टाइम पे सबको ना समन्वय बिठाने में, एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाने में टाइम लगता है। टाइम नहीं है किसी के पास, प्रॉब्लम ये है। तो कम पेशेंस की वजह से और ईजी एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन की वजह से वो क्या करते हैं कि वो जाती हैं कोर्ट में, पुलिस के पास जाएँगे।
तो आपका ये कहना है कि जो ये वीडियोस बन रहे हैं, जो इन्फॉर्मेशन एक्सेस हो गई है आज की डेट में, बड़े इजीली सबको पता है राइट्स क्या हैं, तो ये प्रॉब्लम है।
हाँ। नहीं, इसमें प्रॉब्लम ये है कि लोग बैलेंस्ड नहीं बोलते हैं, बैलेंस्ड चीज़ें नहीं बताते हैं। अब एज ए हस्बैंड आदमी जाके कोर्ट में खड़ा होता है तो वहाँ डांट खा रहा होता है। 99% केसेस में आप देखोगे, अगर चलो मैं 95% केसेस की बात बोलूँ, गार्जियनशिप पिटिशन आप देखते हो, गार्जियनशिप पिटिशन जब फाइल होती है तो बाई अच्छा बच्चा अगर माइनर है तो उसकी कस्टडी किसको मिलती है?
उसकी कस्टडी तो वेलफेयर के हिसाब से डिसाइड होगी।
जनरली किसको मिलती है कोर्ट में प्रैक्टिकली?
जनरली कोर्ट के अंदर तो देखो जनरली ये होता है कि पाँच साल तक के तो मदर के पास बोलते हैं और उसके बाद वो केस घसीटता रहता है और वो जिसके पास होता है बच्चा वहीं रहता है।
जो ट्रेंड है वो क्या है?
जनरली नाइन्टी परसेंट केसेस के अंदर मदर के पास बच्चा होता है,
मैं कहता हूँ नाइन्टी परसेंट केसेस में बच्चे की कस्टडी जो है वो माँ को मिलती है, मिलती है ना।
माँ को मिलती है।
इसका मतलब ये तो नहीं
मिलती नहीं है, कोर्ट से नहीं मिलती है, जनरली उन्हीं के पास होती है,
जनरली उनके पास होती है, मान गए, लेकिन आप देखोगे कि सौ में से नाइन्टी परसेंट केसेस में जनरली कोर्ट भी ये बोलता है कि फादर को विजिटेशन राइट मिलेंगे, हम इनको टेम्परेरी परमानेंट कस्टडी नहीं देंगे क्योंकि बच्चा माँ के पास है, बच्चे का वेलफेयर जो है माँ देखेगी।
होती है। जी।
क्या इसका मतलब ये है कि नाइन्टी परसेंट जो हस्बैंड है या नाइन्टी नाइन्टी परसेंट जो फादर है वो बिल्कुल ही ख़राब है? ऐसा तो केस नहीं हो सकता ना। हम कह सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है, सिक्सटी फोर्टी हो सकता है, सेवेंटी थर्टी हो सकता है। नाइन्टी परसेंट फादर बिल्कुल ही ख़राब है कि बच्चे को रख ही नहीं सकते अपने पास में। क्या इमोशनल अटैचमेंट फादर का नहीं होता है?
ये ट्रेंड चले आ रहे हैं। दूसरा, बच्चे के वेलफेयर की बात करते हैं। ऑब्वियसली अगर तीन साल का बच्चा अपनी माँ के साथ रह रहा है और पाँच छः साल तक रहा और फादर से बिल्कुल दूर रहा तो उसका इमोशनल अटैचमेंट अपनी माँ के साथ रहेगा। फिर बाद में जब वो ग्यारह बारह साल का होगा, वो कोर्ट में आके बोलेगा, मैं तो फादर के साथ नहीं रहूँगा। लेकिन उस फादर पे क्या बीत रही होगी जो अपने बच्चे से बहुत ही इमोशनली अटैच्ड है? ऐसे मैंने बहुत सारे फादर देखे, मेरे पास केस था एक। Father used to stay at home क्योंकि उसका वर्क फ्रॉम होम था, और wife used to go to the office नौ से पाँच की जॉब, बच्चे को सुबह उठाना, स्कूल भेजना, उसका खाने का करना, उसके लिए खेलना, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, सब काम करने का काम फादर का था। एक दिन उनके बीच में डिस्प्यूट हुई, वाइफ ने बच्चे को उठाया और अपने मायके लेके चली गई। अब वो गार्जियनशिप पिटीशन फाइल कर रहा है, वो बोल रहा है कि I am too much emotionally attached to my child, ये तो थी ही नहीं उस टाइम पे जब उसके ज़रूरत थी उसको, और अब मैं अपने बच्चे से मिल नहीं पा रहा हूँ। He went to the court, court कहता है कि ठीक है जी वीकेंड में मिल लिया करो बच्चे से एक घंटे, वन आवर, कहाँ वो चौबीस घंटे अपने बच्चे के साथ था। Exceptions are there, but problem ये है कि जो लॉ की इंफॉर्मेशन है वो तो मिलनी ज़रूरी है, वो तो हर किसी को होनी चाहिए।
नहीं तो जो अब कस्टडी के ऊपर आप बात कर रहे हैं कि नहीं नहीं ठीक है, मैं कस्टडी पे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ।
नहीं, मैं I I was coming to that. हाँ।
आपने बोला कि भाई उसका इमोशनल अटैचमेंट है, फादर का भी होता है इमोशनल अटैचमेंट, और जनरली हमने बोला नाइन्टी परसेंट केसेस के अंदर मदर के पास बच्चा रहता है।
हम्म। जनरली रहता है, हाँ।
मेरे को ये बताइए, क्या जो वेलफेयर का बोला जाता है गार्जियन पिटीशन के अंदर कि वेलफेयर ऑफ चाइल्ड देखा जाएगा, तो वेलफेयर कैसे डिसाइड करेगी कोर्ट? क्या उसकी इनकम से डिसाइड होगी? क्योंकि जनरली मैंने एक चीज़ देखी है कि वाइफ जो होती हैं बच्चे की कस्टडी भी लेके बैठी होती हैं, मेंटेनेंस केस भी डाल रही होती हैं, साथ में DV पिटीशन भी डालती हैं कि उनके साथ जाते ही हुई है, और वो अबला नारी बनी हुई होती हैं, एफआईआर भी कराती हैं, और वो हैंड टू माउथ होती हैं, लेकिन साथ में ये बोलते हैं कि वेलफेयर के बच्चे का मेरे पास है।
अरे एफ I R भी करवाती है। हाँ। हाँ।
तो ये वेलफेयर जो है, जो गार्जियन पिटीशन के अंदर वेलफेयर को जोड़ा गया है, हाँ। ये वेलफेयर कैसे डिसाइड होगा? क्या उसकी फाइनेंशियल कंडीशन पे वेलफेयर डिसाइड करेगी कोर्ट, या उसके रखरखाव पे डिसाइड करेगी, या उनका इमोशनल चेक करेगी? अब इमोशनल तो चेक किया ही नहीं जा सकता। हो सकता है मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मैं बोलने बोलता नहीं उस बात को। एक पर्सन एक्सप्रेसिव होता है, एक पर्सन एक्सप्रेसिव नहीं होता। तो मुझे लगता है कि ये वेलफेयर का जो मामला है, जो
ये बहुत वेग है। Basically supreme court, high court, legislative body, 545 से ज़्यादा हमारे पास लेजिस्लेटिव मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, राज्यसभा में और भी ज़्यादा है, लेकिन आज तक वो वेलफेयर ऑफ चाइल्ड की डेफिनेशन नहीं दे पाए कि क्या होती है वेलफेयर, बच्चे का वेलफेयर किस चीज़ में होगा, कोई डेफिनेशन नहीं है। साइकेट्रिस्ट से पूछेंगे वो अलग बोलेगा, साइकोलॉजिस्ट अलग बोलेगा, lawyer अलग बोलेगा, कोर्ट अलग चीज़ें बोलता है, लेजिस्लेटिव बॉडी के लोग अलग बोलते हैं, पिताजी अलग बोलते हैं, माँ अलग बोलती है कि इसका वेलफेयर किस चीज़ में है। देखो मैं ये कहता हूँ कि फाइनेंशियल कंडीशन जो है, this is one of the biggest factor.
Not the sole criteria क्योंकि बच्चे को इमोशनल अटैचमेंट भी चाहिए, उसको एक रोल मॉडल भी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि एक बच्चे के लिए उसकी माँ ही उसका रोल मॉडल हो या फादर ही हो। बट बच्चा जब छोटा होता है तो उसको अपनी कहते हैं sense of protection, sense of belonging वो बहुत ज़रूरी है उसके लिए। तो माँ जनरली क्या करती है अपने बच्चे को ज़्यादा टाइम दे पाती है। क्यों? क्योंकि she is not able to go and take a job. कहती है बच्चा छोटा है तो मैं भाई वो अबला नारी वाला सिस्टम कि मैं तो घर पे हूँ, मैं बच्चे का ध्यान रख रही हूँ, तो मैं मेंटेनेंस लूँगी और बच्चे का को टाइम दूँगी।
अभी मैंने इस चीज़ पे ना एक बड़ा अच्छा मेरे को इंसिडेंट याद आ रहा है। अभी एक किसी हाई कोर्ट का एक वीडियो वायरल हुआ है, जहाँ पर एक लड़की खड़े होकर के बोल रही है कि भाई मेरे को तो अपने माँ के साथ भी रहना है और मुझे अपने फादर के साथ भी रहना है।
हाँ।
मतलब वो पिटीशन, गार्जियन पिटीशन थी जहाँ पर कोर्ट को ये डिसाइड करना था कि उसकी कस्टडी किसको दी जाए। लेकिन जब लड़की को वहाँ बुलाया गया तो उसने इतना इमोशनल वहाँ पर स्पीच दिया है और वो बड़ी वायरल हो रही है मीडिया के ऊपर, जहाँ पर उसने बोला है कि मैं अपने मदर और फादर दोनों को सपोर्ट कर सकती हूँ, दोनों मेरे साथ रहें, इस पे लड़ने की ज़रूरत नहीं है।
डाइवोर्स देखो प्रॉब्लम पता है क्या है? बच्चे के ऊपर ना सबसे ज़्यादा बड़ा इमोशनल स्ट्रेस होता है ये चीज़ देखना कि उनके माँ-बाप जो हैं वो अलग हो रहे हैं। और उसका नेगेटिव इम्पैक्ट बहुत पड़ता है बच्चे की साइकोलॉजी पे।
तो क्या आपको लगता है, आपको क्या लगता है ये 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 चीज़ें यहीं से शुरू होती हैं?
कई बार कई बार पता है क्या होता है?
बाद में जब वो उन्हीं ऐसे बच्चों की शादी होती है तो जा कर के अपनी फैमिली के अंदर फिर ये देखते हैं कि भाई कोर्ट कचहरी उनको पता होता है, हाँ। कानून मालूम होता है, और फिर वो जा कर के जहाँ शादी होती है वहाँ पे बूढ़े माँ बाप को परेशान करते हैं हस्बैंड के।
नहीं, देखो ये नहीं होता, पाँच उँगलियाँ बराबर नहीं होती। ऐसे भी लोग हैं जो जिनकी अपब्रिंगिंग थोड़ी-सी हम्बल बैकग्राउंड से होती है, लेकिन they become really good citizens. Problem अलग तरह की है। आप क्या बनेंगे इसका कोई क्राइटेरिया नहीं है, कोई फ्यूचर में नहीं पता होता कि कौन किस तरह का निकलेगा। एक बड़ी अच्छी सी स्टोरी है लॉयर्स के बीच में, कहते हैं कि दो एक बाप के दो बेटे थे, दोनों जो जो फादर था, फादर वाज अ ड्रंकर्ड, वो बहुत दारू पीता था। एक बेटा जो है वो बहुत तरक्की की उसने, बहुत बड़ा बिजनेसमैन बना और एक बच्चा जो है वो दारू पी पी के अपना धीरे धीरे करके लीवर ख़राब किया और मर गया। मरने से पहले उस बच्चे से भी एक चीज़ पूछी और दूसरा बच्चा जो था, दोनों बैठे थे हॉस्पिटल में, दोनों से एक चीज़ पूछी कि भाई तुम इतने तरक्की कैसे की और तुम मर कैसे रहे हो, बाप तो एक ही था। तो दोनों का आंसर एक ही था। एक ने बोला कि मेरे फादर जो थे वो बहुत दारू पीते थे, मैंने उनको देखा कि उनकी हालत ख़राब हो गई तो मुझे ये काम नहीं करना, so I came into business, मैंने इस चीज़ से हाथ नहीं लगाया। दूसरा वो सो इमोशनली अटैच कि मेरे फादर ऐसा करते तो that should be a good thing, तो वो दारू पीने लग गया और उसका लिवर ख़राब हुआ और वो मर गया।
आप कैसे परसीव करो किसी चीज़ को लेकर के, इस पर डिपेंड करता है।
एग्जैक्टली पहली चीज़। दूसरा अपब्रिंगिंग की सिचुएशन है। पर हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक ये नहीं था, हम इस पर तो वे फिसल गए।
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, टॉपिक पे हम आते हैं तो लेकिन
तो अभी क्या है ना, बच्चे का जो वेलफेयर की जहाँ तक बात आती है उसमें finance plays a good role. अगर फादर अपना सारा काम छोड़ के घर पे रह सकते हैं, वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं, तो he can better take care of child. ज़रूरी नहीं कि माँ ही कर पाएगी, हो सकता है माँ जॉब कर रही हो।
मैं आप कह रहे हैं कि अगर बच्चे की कस्टडी लेनी है फादर को पहले वो जॉब छोड़ करके या उसके अंदर अपने चेंजेस कराए, टाइम दे।
टाइम देना पड़ेगा आपको, बच्चे को टाइम देना पड़ेगा।
अगर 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 कोई फादर ऐसा है जो एक बहुत अच्छी पोजीशन पे है और मतलब मेरे माइंड में एक क्वेश्चन ये उठ रहा है कि वो एक आ, किसी कंपनी में बहुत ऊँची पोजीशन पे है और हस्बैंड वाइफ में झगड़ा हो जाता है।
आप एक आया के भरोसे नहीं छोड़ सकते ना बच्चे को। हम्म,
वाइफ कुछ नहीं करती है बच्चे को उठा करके ले जाती है कस्टडी ले जाती है। फादर का अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है बच्चे से। अब वो फादर चाहता है कि बच्चा मेरे को मिल जाए। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि जॉब छोड़ दे। तो क्या ऐसी कंडीशन में फादर को बच्चा मिलेगा ही नहीं? जबकि एजुकेशनल वो लड़की अपनी वाइफ से बेटर है, वो बच्चे का ज़्यादा ध्यान रख सकता है, ठीक है? क्योंकि जब वो पहले भी अगर इकट्ठे रह रहे थे तो ऐसा नहीं है कि बच्चे का ध्यान उसकी वाइफ नहीं रखा, बच्चे का ध्यान पहले भी वो ज़्यादा रखता था, अपने जॉब के साथ चीज़ों को मेंटेन करता था। तो क्या ऐसी कंडीशन में अब उसको जॉब छोड़नी पड़ेगी? क्या वर्क फ्रॉम होम करना पड़ेगा?
अब ये
अगर वो जॉब नहीं छोड़ेगा तो कस्टडी नहीं मिलेगी।
no that depends upon the other facts also. सिर्फ इतना नहीं है कि कस्टडी लेने के लिए आपको जॉब छोड़नी पड़ेगी। बच्चे के वेलफेयर का क्राइटेरिया मैंने बोला ना कि डिफाइन नहीं किया गया, it depends upon case to case. ऐसे कुछ फादर ऐसे भी हैं जो काम छोड़ के आ जाते हैं इस तरीके की सिचुएशन में कि बच्चे को टाइम दे सकें, क्योंकि बच्चे की नरिशमेंट के लिए उसको टाइम देना बहुत ज़रूरी है। जनरली हमारे सोसाइटी में ट्रेंड ये है कि mother is able to give that time और उसका इमोशनल अटैचमेंट जो जिस तरीके की अपब्रिंगिंग है तो माँ से ज़्यादा बच्चे का ध्यान कोई अच्छा रख नहीं सकता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाप बाप बिल्कुल ही मतलब गड्ढे में जाए।
तो मतलब ये कहने का मतलब है झगड़ा होता है हस्बैंड वाइफ का, क्योंकि हमारा टॉपिक यहाँ बच्चा पिसता है, मैं टॉपिक शुरू करा था मदर मदर फादर से, बूढ़े माँ बाप से।
और बच्चा पिसता हमेशा बच्चा है। हाँ
मतलब उनके चारों तरफ़ जो लोग हैं, सब पिसते हैं।
सब पिसते हैं, सब पिसते हैं।
झगड़ा हस्बैंड वाइफ का हो रहा है।
हस्बैंड वाइफ के झगड़े में सब पिसते हैं। अब जैसे मैंने बताया कि होता क्या है कि बहुएँ, क्योंकि लॉ उनके फेवर में आता है, उनको ईजीली इन्फॉर्मेशन भी पुलिस स्टेशन में जाएँगे। वाइफ ने हस्बैंड की पिटाई कर दी, वो पुलिस स्टेशन जाता है कि देखो मेरी पत्नी ने मुझे मारा, तो पुलिस वाले हँसते हैं, कह रहे पत्नी से पिट के आ गया। हाँ। लेकिन वही पति शाम को जाके अपनी पत्नी को दो लगा दे और अगले दिन पत्नी चली जाएगी इसने मुझे मारा, तो वो कहेंगे तू बैठ जा एक साइड में, पहले तेरे को सीधा करें। पत्नी पे हाथ उठा रहा है, एक दिन पहले वही हंस रहे थे। जो सोसाइटल डोगमा है, जो एक कहते हैं ना हिपोक्रेसी है, वो बहुत अजीब है सिचुएशन में।
अजीब तरीके से बनी
अच्छा, दूसरा क्या होता है कि बहुएँ जब उत्पात मचाती हैं, कैसे उत्पात मचाती हैं, वो कोर्ट में केस फाइल करेंगी, वो स्टे ऑर्डर ले लेते हैं कि इस मैट्रिमोनियल हाउस में शेयर हाउस होल्ड property है, मुझे इससे ना निकाला जाए। और उसके बाद वो सबके सर पे आके बैठ जाएँगी, बोलेंगी देखो जी मैंने तो ऑर्डर ले रखा कोर्ट से, तुम इसको वायलेट करके दिखाओ, मैं प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास एप्लीकेशन लगाऊँगी, कोर्ट से section thirty one domestic violence act में एप्लीकेशन लगा के जेल करवा दूँगी, तो मैं जेल की जेल की चक्की पिसवाऊंगी, ठीक है।
वहाँ एक साल की सज़ा हो जाएगी। चक्के में।
और यही सिचुएशन होती है। अच्छा, दूसरा क्या है, आदमी को थोड़ी सी चीज़ मिल जाए ना तो वैसे भी अकड़ में होता है।
हम्म।
हमेशा नेगोशिएशन का ना एक बड़ा सिंपल रूल है कि जब नेगोशिएट जब होता है, कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट जब होती है, सेटलमेंट जब होती है जब दोनों का पलड़ा बराबर हो, एक का भारी रहेगा और एक का हल्का रहेगा, तो होगा क्या, वो इसे एक्सटॉर्शन बोलते हैं, ब्लैकमेलिंग बोलते हैं।
मैं आपको बताता हूँ सेम इसी तरीके का केस अभी मेरे पास आया है।
तो हाँ।
और क्योंकि ये discussion उस केस को देख करके कहीं ज़्यादा मेरे दिमाग में थी। उसमें बूढ़े माँ बाप हैं।
तीन बच्चे हैं उनके, तीन लड़के हैं, लड़कियाँ हैं, सबकी शादी करा दी उन्होंने, अच्छे तरीके से पाला पोसा, property बनाई। एक लड़का उसमें से मेंटली रिटार्डेड है, थोड़ा सा दिमागी तौर पे कमज़ोर है। जो उसकी बहू है, उसके दो बच्चे हैं, एक बेटी है बड़ी और एक छोटा बेटा है। छोटे बेटे को भी थोड़ी सी मेंटली प्रॉब्लम है। अब वो जो उसका बेटा है, जो शादी होके आई थी लड़की, उसके बेटे को बचपन से उसकी बुआ ने पाला अपने घर पे, कभी वो घर में रहा ही नहीं matrimonial home के अंदर। अब जो बेटी है उसकी, वो बड़ी हो गई है, जब तक वो बड़ी नहीं हुई बड़े अच्छे से घर के अंदर रहे, बहुत सारी चीज़ें सही चल रही थी। बेटी बड़ी हो गई, वो जॉब कर रही है, और अब उस बहू ने, उस लेडी ने जिसकी शादी वो मेंटली रिटार्डेड लड़के से हो रखी है, वहाँ ऐसी स्थिति पैदा कर रखी है जो सोच भी नहीं सकते। वो अपने पति को मारती है, जो दिमागी तौर पे कमज़ोर है, उसको पता ही नहीं है उसके साथ क्या हो रहा है। वो अपने बूढ़े माँ बाप को मारती है, गाली गलोच करती है, वीडियो रिकॉर्डिंग्स हैं, गाली गलोच करती हैं, और करती वो है और कोर्ट में जा करके डोमेस्टिक वायलेंस की पिटीशन फाइल करी है, और अब अपने बूढ़े माँ बाप से, अब उससे मतलब सास ससुर से मेंटेनेंस मांग रही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ससुर से मेंटेनेंस मांग रही है कि भाई तुम्हारे पास जो पेंशन आती है ना,
जो है इस बच्चे का कभी हिस्सा हो सकता था मुझे उसमें से दो।
हाँ, वो मेरे को दो इसके अंदर।
हम्म।
और खुद खुद दुकान चला रही है, उसकी बेटी जॉब कर रही है, तो ये मतलब ना किस तरीके से misuse कर सकते हैं, पूरा misuse करा गया है।
ये सोसाइटल हिपोक्रेसी बोलते हैं इसे।
हाँ, तो टॉपिक हमारा यही है। अब वो क्योंकि मेरे पास आए हैं, मैंने उनको यही बोला है कि eviction सूट डालो इसके अंदर, Senior Citizen Act के अंदर। और ये जो judgment आई है अभी जो मैंने आपको बताई है,
मिस मेहता वाले मिसेस मेहता।
मिस मेहता वाली, Pooja Mehta versus state of NCT, इस judgment के अंदर delhi high court ने ये क्लियर करा है कि अगर Domestic Violence Act के अंदर कोई प्रोटेक्शन दे भी गई दी गई है, अगर सेक्शन 17 के अंदर प्रोटेक्शन दे दी गई है, रेजिडेंस ऑर्डर भी दे दिया गया है, और Senior Citizen Act के अंदर अगर डीएम ये पास करता है ऑर्डर कि भाई ये जो इल ट्रीटमेंट चल रहा है बूढ़े माँ बाप के साथ, ये नहीं होना चाहिए और इस लड़की को, इस बहू को घर से बाहर निकाला जाए, तो वो सुपरसीड करेगा ऑर्डर, डीएम का ऑर्डर वो एमएम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर सुपरसीड करेगा।
एक्चुअली इसमें हुआ क्या है, इसमें बहू ने अपने Domestic Violence Act के अंदर पिटीशन फाइल की। उसने बोला कि मेरा matrimonial home है, ये जो है शेयर हाउस होल्ड property है, उसमें से मुझे ना निकाला जाए।
जी।
Domestic Violence Act में महिला कोर्ट ने बोला कि इसको आप घर से नहीं निकालोगे, तो स्टे दे दिया एक तरीके से, उसको रहने का राइट दे दिया। बूढ़े माँ बाप जो हैं वो चले गए Senior Citizen Act में। Senior Citizen Act is only one of those acts जो senior citizen को प्रोटेक्ट करता है। उन्होंने कहा जी इल ट्रीटमेंट चल रहा है, इनको घर से निकाल दो। ऑर्डर पास किया जाए कि eviction ऑर्डर पास किया जाए कि इल ट्रीटमेंट के बेस पे इसको निकाल दिया जाए। Matter went to supreme court. क्यों? हाई कोर्ट। उसमें हुआ क्या है कि डीएम ने बोला कि भाई eviction ऑर्डर हम पास कर रहे हैं, इल ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए senior citizen का। हाई कोर्ट सेज कि वाइफ अगर Domestic Violence Act में उसको कोई राइट मिला हुआ है, नो राइट इज एब्सोल्यूट। ऐसा नहीं कि उसको अगर प्रोटेक्शन मिल गई तो वो राइट एब्सोल्युटली हमेशा वैसी रहेगी।
अब क्वेश्चन जो आता है वो क्वेश्चन ये आता है कि अगर डीएम ने ऑर्डर कर दिया इसके eviction के कि इस बहू को घर से निकाला जाए, तो उसके पास क्या रेमेडी है? क्योंकि एक तरफ तो स्टे ऑर्डर था और दूसरी तरफ भी लीगल ऑर्डर है डीएम का। ऐसा भी नहीं है कि कोई कंटेम्प्ट हुआ है या फिर कोई वायलेशन हुई है किसी ऑर्डर की। नाउ इसमें एक ना छोटा सा Lacunas है जो सोसाइटी में बहुत दिक्कत करेगा इस जजमेंट की वजह से। वो कहते हैं कि जी आने वाले टाइम में अगर इसको इस घर से निकाल दिया गया है तो इसके लिए ऑल्टरनेटिव अकोमोडेशन का जो कहते हैं ना राइट है, इसका अरेंजमेंट है, वो हस्बैंड करेगा।
अरेंजमेंट वो करना पड़ेगा।
तो ऐसा नहीं कि उसको घर से निकाल दिया है तो वो उसके बाद भी उसके सारे राइट खत्म हो गए। वो जा बाहर से जाके भी अपने रेजिडेंस ऑर्डर प्रेस कर सकती है, ऑल्टरनेटिव अकोमोडेशन के राइट है वो प्रेस कर सकती है, किराए पे रहती है तो रेंट क्लेम कर सकती है। She can do whatever she wants. But senior citizens के लिए ये इतना बड़ा रिलीफ है ना ये आने वाले टाइम में कि अगर बहू परेशान कर रही है तो ऐसा नहीं है कि वो अपनी ही property से बाहर रहेंगे।
लेकिन मेरे को मेरे को एक चीज़ लेकिन एक चीज़ और इसके अंदर निकल के आती है अब मुझे लगता है ये जजमेंट आने के बाद अब एक तरह के केसेस और आएँगे हमारे पास, क्योंकि आप भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ।
हाँ।
अभी तक जब भी मैट्रिमोनियल केस आते थे तो हम माँ बाप की तरफ़ से बोलते थे इंजंक्शन सूट फ़ाइल कर दो आप, कि भाई बहू चली गई है अपने घर पे, आप इंजंक्शन सूट फ़ाइल कर दो ताकि वो वापस इस घर में ना घुस पाए। कई बार ऐसा होता है, ऐसी स्थिति करते हैं कि बहू पहले तो कंप्लेंट वगैरह करती हैं या परेशान करती हैं, मायके चली जाती हैं और वहाँ से फिर कहीं ना कहीं वो किसी वकील से मिलती हैं, वो बोलते हैं भाई तुम तो बड़े आराम से आ गए हो, एक काम करो वापस जाओ घर के अंदर, पहले कोराम मचाओ।
मायके चली जाती है और वहाँ से डालती है।
तो मुझे लगता है अब ऐसा होगा कि बहू घर में रह रही है, ऐसे भी केस होंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बूढ़े माँ बाप परेशान नहीं करते हैं, ऐसे भी केस आते हैं जहाँ पर माँ बाप और पति मिल करके लड़की को, जो मैरिड लड़की आई है उसको परेशान करते हैं। तो ऐसा भी हो सकता है आने वाले समय में बूढ़े माँ बाप जो लड़के की शादी करके बहू लेके आए हैं, बहू अच्छी है, लेकिन अब वो कॉन्स्पिरेसी रचेंगे, दिखाएँगे मेरे साथ इल ट्रीटमेंट हो रहा है और Senior Citizen Act के अंदर जाकर के eviction मांगेंगे।
हाँ। देखो अगर कहीं कोई कानून होगा तो उसका यूज़ और misuse दोनों होंगे।
दोनों होंगे।
हम ये नहीं बोल सकते हैं एक टाइम पे महिलाओं के लिए जो कानून बने थे उनका यूज़ होता था, आज misuse हो रहा है। supreme court तक ने बोला है कि दिस इज़ लीगल टेररिज्म. तो बात क्या है कि जब राइट मिलेगा सीनियर सिटीजन्स को, माँ बाप को, तो उनको भी लगता है कि हम भी ये काम कर सकते हैं। तो वो कहते हैं ना, वो ब्लैकमेलिंग तो दोनों तरफ से होती है, कॉन्स्पिरेसी दोनों तरफ से होती है। जब बहू को निकालना है तो परेशान करेंगे, नहीं निकालना। अब मेरे पास मेरे एक जानकार हैं, उनकी बेटी का डाइवोर्स हुआ। आप सोचो कि डाइवोर्स का रीज़न क्या था, कहाँ से वो बात शुरू हुई थी। बात इस चीज़ से शुरू हुई कि वो उसको सुबह उठ के कॉफ़ी पीनी होती थी और जिस घर में उसकी शादी हुई वो सुबह पाँच बजे उठ के चाय पीते थे। तो सास ने बोल दिया कि बेटी हम सारे चाय पीते हैं तो तू भी चाय पीना शुरू कर दे। वो अपने पति को कहती है कि तुम मेरे लिए दस रुपये का कॉफ़ी का एक पाउच नहीं मंगवा सकते।
भाई आपके पास स्विगी है, ज़ोमैटो है, ब्लिंकिट है, कुछ भी है, कहीं से मंगवा लो।
चलो आपके पास तो एक ऐसा केस आया है जिसमें आप बोल रहे हो कॉफ़ी नहीं पीने को दे रही है। मेरे पास तो ऐसा भी मामला आया है जिसके अंदर बीवी आकर के बोलती है मेरे पति को पेस्ट के जो टूथपेस्ट होता है उस पेस्ट को निकालने की अकल नहीं है, वो बीच में से प्रेस करता है ट्यूब को।
ये हाँ ऐसे भी है।
तो और इस बात को लेकर के वो कहती है मैं इस आदमी के साथ नहीं रह सकती, मेरे को इससे डिवोर्स चाहिए।
पति पत्नी दोनों सनकी हो सकते हैं।
तो मैंने तो उनको ये भी बोला, मैं कहा भैया अगर घर के अंदर एक ट्यूब एक्स्ट्रा खरीदने से तुम्हारा फैमिली बच सकती है तो why not don't you purchase one more tube.
अरे नीम की दातुन करनी शुरू कर दो यार, कहीं दबाने की ज़रूरत ही नहीं है।
हाँ।
आप कहीं से यूज़ करो उसको, आप उसको ऊपर भी यूज़ कर सकते हो, मार भी सकते हो।
तो हाँ कहीं पे भी कर सकते हैं। तो लेकिन जो बैक टू द टॉपिक हम जो बात कर रहे हैं बूढ़े माँ बाप की तरफ से, क्योंकि बहुत सारे लोगों की ऐसी समस्याएँ हैं, मैंने देखा है सबसे ज़्यादा इसमें बूढ़े माँ बाप इसके अंदर जो मतलब सबसे ज़्यादा दुखी होते हैं इस केसेस के अंदर, इन केसेस के अंदर वो मैंने देखा है दोनों फैमिली के बूढ़े माँ बाप होते हैं, चाहे वो लड़की के माँ बाप हों चाहे वो लड़के के माँ बाप हों। शादी कराई जाती है सोच के कि एक फैमिली बसेगी, आगे चलेगी। अब लड़के और लड़के की एडजस्टमेंट ना होने के कारण जो सबसे ज़्यादा सफ़र करते हैं वो लड़के के माँ बाप करते हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं एक उम्मीद लेके आते हैं कि हमारे घर में बहू आएगी, वो अच्छे से फैमिली को आगे बढ़ाएगी। लेकिन फैमिली बढ़ने की जगह डिस्प्यूट खड़े होते हैं। उनका कहीं ना कहीं अपने पोते पोतियों से प्यार होता है। और वापस आते हैं, अगर हम बात करते हैं गार्जियन पिटीशन के अंदर, कई मैंने तो कई जगह ऐसा देखा है कि लड़कियाँ स्पेसिफिक ये बोलती हैं कि विजिटेशन राइट तो दे दिए हैं, लेकिन तो विजिटेशन पर अकेला मिलने आएगा, अपने बूढ़े माँ बाप को लेने नहीं आएगा। और देखो कमाल की बात यह कि बूढ़े माँ बाप का प्यार बेटे से ज़्यादा होता है। वो कहते हैं ना इंटरेस्ट से ज़्यादा लगाओ, असल से ज़्यादा ब्याज प्यारा होता है।
असल से ज़्यादा असल से ज़्यादा ब्याज प्यारा होता है।
तो कभी भी देख लेना बेटे से ज़्यादा पोते से प्यार होता है माँ बाप को। और वहाँ पर वो बहू ऐसी स्थिति पैदा कर देती है कि उसको उसकी नज़र भी नहीं आने देते उसको। अगर वो आ जाते हैं तो जाकर के वो कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन लगाते हैं, देखो जी हमने तो आपने तो खाली हस्बैंड को मिलने का राइट दिया था, यहाँ पर ये अपने साथ अपने माँ बाप को भी ले आता है। अरे ले आया तो क्या मिलवा तो क्या दिक्कत क्या आ रही है इसके अंदर?
देखो पता है इसमें दो चीज़ें हैं जो लोग नहीं समझते हैं, ना पति समझता है, ना माँ समझती है, ना बेटा समझता है, जो बहुत बेसिक चीज़ है। पहली बात तो क्या होता है कि बच्चा जिसके पास है, जैसे वाइफ के पास बच्चा है, तो बच्चे के सामने अपने उसके माँ पिताजी की, दादा दादी की बुराइयाँ करती है। एक साइकोलॉजिकल फैक्ट होता है, जो फैक्टर ये काम करता है कि अगर आप किसी बच्चे के सामने उसके बाप की बुराई कर रहे हो तो हमेशा बच्चा अपने ऊपर लेना शुरू कर देता है कि मेरे अंदर भी ऐसे ही गुण होंगे, चाहे वो बेटा हो या बेटी। तो आने वाले टाइम में उसके ऊपर जो साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है, जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है, वो बहुत नेगेटिव होता है। तो अगर आप अलग भी रह रहे हो तो बच्चे के सामने अपने उसकी माँ की, उसके बाप की बुराई नहीं करनी चाहिए। दूसरी चीज़ क्या होती है कि जब ये पेरेंट्स की बात करते हैं, बूढ़े पेरेंट्स जिन्होंने अपने बच्चों को पाला, उनकी शादी करवाई इस उम्मीद में कि अच्छा बुढ़ापा देख लेंगे, ज़िंदगी भर जूते घिसे, रिटायर हो गए, साठ साल से ऊपर के हो गए, Senior citizen बन गए। अब उसके बाद उनको एक पीसफुल लाइफ चाहिए जिसमें वो आराम से अपने टाइम से उठें, चाय पिएँ, खाना खाएँ, टहल के आएँ और कहीं शॉपिंग करनी या घूमना है तो कर सकें। इन सब सिचुएशंस की वजह से आदमी कितना भी मजबूत हो, ध्यान रखना, हर माँ बाप को पता होता है कि मेरा बेटा या बेटी जो है वो ठीक है या गलत है।
बचपन से पाला है ना, लेकिन गलत होते हुए भी आदमी हारता है किसके सामने? अपने बच्चों के सामने। उसके बेटा या बेटी अगर गलत भी है तो भी वो मजबूरी है उनका साथ देना।
तो मेरे को एक बात बताइए, वैसे जो राइट्स दिए गए हैं, बहू को राइट दिए गए हैं कि आप केसेस डालिए और परमानेंट एलिमनी भी लो, तो क्या ये कोई माँ बाप के लिए कोई सिस्टम नहीं है परमानेंट एलिमनी के लिए? माँ बाप ने बच्चे को जो 25 साल से पाला, उसको एजुकेट एजुकेटेड कराया। भाई हम बोलते हैं हस्बैंड और वाइफ, इनका राइट है आपस में, वाइफ का राइट है over the property of the husband, ठीक है। एक माँ बाप ने एक बच्चे को 25 साल तक पाला, उसको पाल पोस के बड़ा करा, उसको इस लायक बनाया कि वो सोसाइटी के अंदर जा कर के अपने आप को एग्जिस्टेंस के अंदर ला सके, वो समाज के अंदर खड़ा हो सके, उसकी शादी कराई, उसके अंदर जितने खर्चे हो सकते थे करे, मतलब करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं कई बार तो।
मेंटेनेंस मेंटेनेंस हम्म।
तो क्या माँ बाप का कोई राइट नहीं है अपने बच्चे से आज तक के पाले हुए पच्चीस साल के अंदर जितना तूने तेरे ऊपर खर्चा करा बेटा, तू अपनी बीवी के बहकावे में आ गया है या वट जो भी है, वो बहू और बेटे दोनों के ऊपर केस डाल करके अपना रिकवर कर सके पैसा जितना उनको शादी में खर्च करा और ये सब।
वो सिर्फ और सिर्फ मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं, वो भी अपने महीने का जितना उनका गुजारा भत्ता उनको ज़रूरत है, जितना खुद को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं।
तो मतलब कहने का मतलब यह है कि जो बूढ़े माँ बाप हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी काट दी, उन्होंने उनके ऊपर खर्चा कर दिया, अब वो उनकी मेंटेनेंस के ऊपर जो भी पाँच दस हज़ार रुपये कोर्ट डिसाइड करेगी उसके ऊपर जिए वो।
प्रॉब्लम ये है ना कि जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चा पैदा होने से लेकर अट्ठारह साल तक की उम्र, चाहे लड़का हो या लड़की, बेटी का तो खैर जब तक उसकी शादी नहीं होती तब तक वो मेंटेनेंस क्लेम करती है, आ, लेकिन बेटा जो है वो अट्ठारह साल की उम्र तक अपने माँ बाप से मेंटेनेंस ले सकता है। उसका रीज़न ये है कि they are not able to maintain themselves. उस टाइम के पे पेरेंट्स की ड्यूटी होती है अपने बच्चों को मेंटेन करने की। उसके बाद जो भी बच्चे के ऊपर खर्चा किया जा रहा है, जो उसके एजुकेशन के ऊपर खर्चा किया जा रहा है, अगर बच्चा समझे, एक ना हरियाणा में एक बड़ी सिंपल सी कहावत है कि जिस दिन बच्चा अब बड़ा होके अपने माँ बाप को ये बात बोल देता ना कि माँ या पापा तुमने बड़ी मेहनत कर ली, अब आगे दुख नहीं देखेंगे, मैं हूँ तुम्हारे साथ। चाहे घर में कितना भी बुरे से बुरा टाइम चल रहा हो, ये बात सुनने से ही माँ बाप को इतनी शांति मिल जाती है कि बच्चे को समझ में आता है कि मेरे माँ बाप ने बहुत दुख देखे हैं और ये मेरे साथ हमारे साथ है, अलग नहीं है किसी चीज़ में। हमारे आने वाले टाइम में अगर किसी चीज़ की प्रॉब्लम होगी तो ये हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट करेगा। ये सुनना ही अपने आप में बहुत तृप्ति का काम है, बहुत संतोष की बात होती है, लेकिन ये समझना बहुत बड़ी, बहुत मुश्किल चीज़ है किसी भी बच्चे के लिए। जब आप इतनी फास्ट पेस ज़िंदगी जी रहे हो, करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ देखते हो, लाखों रुपए के मोबाइल देख रहे हो, आपकी दुनिया तो वहाँ घुसी हुई है। आप ये नहीं सोचते ना कि जब मैं छोटा था तो मेरे माँ बाप साइकिल पे जाते थे या उनके लिए इतनी मेहनत करते थे, मेरे को कैसे पाला है कि स्कूल में लेके गए हैं। तो ये सोचना भी बहुत बड़ी बात है।
और यहाँ तक तो छोड़ो, क्योंकि अभी तो चलो हम बात कर रहे हैं कि बहू के परेशान करती है, कई बार तो मैंने ऐसे देखा है लड़के परेशान करते हैं, उनके बच्चे परेशान करते हैं, बेटियाँ परेशान करती हैं property को लेकर के।
बच्चे भी परेशान करते हैं।
एक केस आया था जहाँ पर एक बेटा इसलिए परेशान था कि मेरे माँ बाप के पास दुनिया भर की property है, मुझे नहीं दे रहे हैं और मेरी बहन उसमें से हिस्सा मांगेंगी।
हम्म, मुझे क्यों नहीं दे रहे? हम्म,
अब वो परेशान इसलिए है कि कुछ ऐसा करो वकील साहब कि ये जो property है ना, ये मेरे माँ बाप से मेरे को मिल जाए, मेरे को बताओ मैं कहाँ कहाँ से साइन कराऊँ, कैसे साइन कराऊँ, मेरी बहनों को कुछ ना जाए, क्योंकि 2015 के बाद तो अमेंडमेंट आ गया अब। अब तो अगर माँ बाप की property self acquired property है तो सब में इक्वल डिवाइड होगी। अब वो चाहता है किसी भी तरीके से मैं अपने माँ बाप माँ बाप को कन्विंस करूँ, उनसे अपने नाम पे विल लिखवा लूँ या गिफ्ट डीड ले लूँ या ट्रांसफ़र कर लूँ। और मैं बोलना चाहता हूँ, मेरे पास तो जब भी ऐसे लोग आते हैं, मैंने तो उसको भगा दिया था खैर। जब माँ बाप आते हैं, ऐसे बूढ़े माँ बाप आते हैं और वो बोलते हैं कि हम अपने बेटे के नाम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं property, मैं तो उनको स्ट्रेट अवे बोल देता हूँ ये गलती मत करना, आपको ज़्यादा ज़्यादा करना है अपनी इच्छा के अनुसार विल लिख दो। जब तक आपके पास property है, जब तक फैमिली में इज्जत हो रही है, जिस दिन उन्होंने property लिख दी अपने बच्चों के नाम, वो समझ लो जो इज्जत थोड़ी बहुत मिल रही है ना, वो भी मिलनी बंद हो जाती है।
हम्म। इस टॉपिक के ऊपर ना मैंने एक वीडियो बनाया था पिछले साल आ, कि माँ बाप जो है अपने बच्चों के नाम पे property उनको नहीं करनी चाहिए।
हम्म।
वो लगभग ढाई करोड़ लोगों ने अप्रिशिएट किया था उसको, अमिताभ बच्चन वाला।
हाँ, मैं देखा था अमिताभ बच्चन वाला कुछ था। हम्म।
तो बात यह है कि अमिताभ बच्चन ने अपनी बेटी के नाम पे property कर दी, इसका मतलब नहीं कि आप सारे अमिताभ बच्चन हो।
हाँ, सारे सारे लोग अमिताभ बच्चन बनने की कोशिश ना करें
एग्जैक्टली, आपके पास बैकअप नहीं है। अमिताभ बच्चन अपनी सारी property अपने बच्चों के नाम पे कर देगा तो भी उसके पास ये बैंक बैलेंस इतना है कि वो खुद को मेंटेन कर सकता है, उसको कहीं किसी का हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है। माँ बाप को जीते जी अपनी property अपने बच्चों के नाम पे नहीं करनी चाहिए। ये तो this is the, मैं कहता ना कि बॉटम लाइन रूल कि इससे आगे तो आपको जाना ही नहीं है।
और परेशान करें तो eviction सूट डालें, Senior Citizen Act का यूज़ करें और धक्के मार के बाहर निकाल दें।
धक्के मार के निकाल दो, साफ निकालो।
और ये judgment बता रहा हूँ आपको, Pooja Mehta versus state of NCT 2024 के अंदर आई है। इसका लिंक मैं आप इस वीडियो के अंदर दे दूंगा। अगर आप भी अपने बच्चों से परेशान हैं और बहू आपकी परेशान करती है तो जाओ Senior Citizen Act का यूज़ करो और eviction सूट डालो और ऐसे बच्चों को अपने घर से बाहर निकाल दो।